नमस्कार, मैं हूं देबांजलि मोइत्रा। आपने कई बार सुना होगा कि आतंकवाद का न तो कोई धर्म होता है और ना ही जाति। हिंदू आतंकवाद शब्द गढ़ने वाली कांग्रेस के बाद अब अभिनेता और नेता कमल हासन ने हिंदू आतंकवादी को ही ढूंढ निकाला है। अभी हाल ही में राजनीति में आए कमल हासन की पार्टी मक्कल निधि मय्यम चुनाव भी लड़ रही है, तो अपने उम्मीदवार के लिए tamil nadu के अरावा कुरुची लोकसभा क्षेत्र में प्रचार करने गए कमल हासन ने हिंदू आतंकवादी कहकर वहां की जनता से वोट मांगा, जिससे फिल्म अभिनेता Vivek oberai भड़क गए। एक सीनियर कलाकार को आतंकवाद में भी धर्म ढूंढना Vivek oberai को रास नहीं आया और उन्होंने कमल हासन को लगे हाथ सलाह भी दे डाली। दरअसल पार्टी उम्मीदवार के लिए कमल हासन अपनी पार्टी के विकास के एजेंडे को बताने की बजाय हिंदू आतंकवादी का जिक्र कर वोट मांग रहे थे और प्रचार के दौरान उन्होंने कहा कि आजाद भारत का पहला आतंकी एक हिंदू था, उसका नाम था नाथूराम गोडसे। यहीं से आतंक की शुरुआत हुई थी। मैं ऐसा इसलिए नहीं कह रहा हूं क्योंकि ये मुस्लिम बहुल इलाका है, बल्कि मेरे सामने गांधी की प्रतिमा है। चुनाव जीतने के लिए मुस्लिम बहुल इलाके में हिंदू आतंकवादी का पता लगाने वाले कमल हासन भले ही एक बड़े कलाकार हो, मगर उन्होंने भी हिंदू मुस्लिम करके चुनाव जीतने की राह चुन ली, जिस पर Vivek oberai भड़क गए और ट्वीट कर कहा कि डियर कमल हसन सर, आप महान कलाकार हो। जिस तरह से कला का कोई धर्म नहीं होता, उसी तरह आतंकवाद का भी कोई धर्म नहीं होता। आप गोडसे को आतंकवादी कह सकते हैं, आपने हिंदू के तौर पर क्यों परिभाषित किया? क्या सिर्फ इसलिए क्योंकि आप मुस्लिम बहुल क्षेत्र में वोट ढूंढ रहे थे? प्लीज सर, एक बहुत ही छोटे कलाकार की एक महान व्यक्ति से अपील है कि इस देश को बांटे ना, हम सभी एक हैं। जय हिंद।
नया टी वी एस रेडियन, जियो बुलंद, बढ़ो बुलंद।
विवेक के ट्वीट पर एक twitter यूजर ने लिखा, जब आतंकी हमला होता है देश में तब आतंकियों का कोई मजहब नहीं होता है, और अब वोट के लिए हिंदू आतंकवाद के एक और रचयिता आ गए। ये भूल गए दिग्गी का हाल क्या हुआ है भोपाल में। हिंदुओं को गाली देने का एक अलग ही नशा है ऐसे लोगों का। bjp नेता मेजर सुरेंद्र पुनिया ने कमल हसन पर जबरदस्त हमला बोलते हुए कहा कि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता है, लेकिन कमल हसन कहते हैं भारत का पहला आतंकवादी हिंदू था। मिस्टर कमल हसन, क्या बताओगे जिन्होंने कश्मीरी पंडितों को मारा, मुंबई धमाके को अंजाम दिया, उन्नीस सौ चौरासी में सिखों की हत्या की, संसद पर हमला किया, और आप जैसे अर्बन नक्सल हिंदू धर्म को क्यों नीचा दिखा रहे हो?
कमल हसन के बयान से पहले यही जाता रहा है कि आतंकवाद का कोई धर्म नहीं होता, लेकिन नए नए राजनीति में आए कमल हसन को आतंकवादी में हिंदू धर्म दिख गया और लगे हाथ वोट के लिए बता भी दिया कि पहला आतंकवादी हिंदू था, लेकिन ये नहीं बताया कि मुंबई हमले को अंजाम देने वाला आतंकी किस धर्म का था। सिर्फ चुनाव के समय ही कमल हसन को हिंदू आतंकवादी नजर आ गया। इससे पहले कांग्रेस ने हिंदू आतंकवाद का जिक्र किया था, जिसकी कीमत वो आज भी चुका रही है और bjp लगातार हमला करती रही है। इस चुनाव में भी pm modi ने कांग्रेस पर हिंदू आतंकवाद को लेकर जमकर हमला बोला था।